नमस्कार, मैं पूजा प्रिया और आप देख रहे हैं Bihar InShots. देखिए, नालंदा से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकल कर आ रही है। आपको बता दें कि डिप्टी कमिश्नर, जी हाँ, डिप्टी कमिश्नर ने एक युवक को गोली मार दी है। आपको बता दें कि ये पूरा जो मामला है पंचायत चुनाव से जुड़ा हुआ बताया जा रहा है। ऐसा कहा जा रहा है कि पंचायत चुनाव में जो डिप्टी कमिश्नर है उनकी पत्नी प्रत्याशी थी और ऐसे में जिस युवक को गोली मारी गई है वो युवक डिप्टी कमिश्नर की पत्नी और पंचायत चुनाव में प्रत्याशी को समर्थन नहीं दे रहा था। इसी कारण डिप्टी कमिश्नर ने उस युवक को गोली मार दी है। पूरी घटना क्या है हम आपको और विस्तार से बताते हैं। नालंदा में आज सुबह चुनावी रंजिश में पंचायत प्रत्याशी के पति और डिप्टी कमिश्नर ने एक युवक को गोली मार दी। गोली युवक की जांघ में लगी है। ग्रामीणों का कहना है कि डिप्टी कमिश्नर की पत्नी पंचायत चुनाव लड़ रही है और युवक के परिजनों ने उसको समर्थन नहीं दिया है। इस कारण घटना को अंजाम दिया गया। घटना हिलसा थाना क्षेत्र के गुलनी गांव की है। घायल युवक का परिवार निवर्तमान मुखिया का समर्थक है। इधर घटना की सूचना के बाद पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। आरोपी हालांकि फिलहाल फरार है। वहीं आज हिलसा प्रखंड की सभी पंचायतों में मतदान हो रहा है। गोली मारने का आरोप वित्त विभाग में सलाहकार के पद पर कार्यरत डिप्टी कमिश्नर राजीव रंजन पर लगा है। लोगों का मानना है कि जख्मी युवक मनीष कुमार और उसके परिजनों ने डिप्टी कमिश्नर की पत्नी रेखा रंजन को समर्थन देने से इनकार कर दिया था। घायल युवक को पटना रेफर कर दिया गया। साथ ही अगर गांव में माहौल की बात करें तो पूरा का पूरा गांव का माहौल तनावपूर्ण हो चुका है। साथ ही हिलसा डीएसपी कृष्ण मुरारी प्रसाद ने बताया, घटना के बाद पुलिस गांव पहुंचकर मामले की छानबीन में जुट गई है। ग्रामीणों के अनुसार डिप्टी कमिश्नर राजीव रंजन ने अपनी लाइसेंसी रिवॉल्वर से गोली चलाई है। उनके घर पर भी छापेमारी की गई है और वो अभी फरार चल रहे हैं। आपको बता दें कि देखिए, पंचायत चुनाव कई चरणों में पंचायत चुनाव हो रहे हैं, इसको लेकर लगातार कई खबरें आती है। लेकिन ऐसी जो खबरें हैं बिहार के हर पंचायत चुनाव में एक न एक जरूर आती है। लेकिन ये खबर चौंकाने वाली है कि जहां पर डिप्टी कमिश्नर द्वारा ही अपने लाइसेंसी रिवॉल्वर से एक ऐसे युवक को बस इसलिए गोली मार दी जाती है क्योंकि वो अपने मन मुताबिक अपना वोट डालना चाहता है, अपना मत देना चाहता है। वो अपने मत का कैसे प्रयोग करता है इसके लिए जोर जबरदस्ती की गई है। ऐसे में आपको बता दें कि अगर वो व्यक्ति डिप्टी कमिश्नर की पत्नी को समर्थन नहीं दिया, जिसके कारण डिप्टी कमिश्नर ने उसे गोली मार दी। हालांकि पूरी घटना की छानबीन और तफ्तीश अभी की जा रही है, पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है और जैसे ही इस पूरे मामले में कोई अपडेट आएगा हम आपको वो भी बताएंगे। लेकिन फिलहाल जो डिप्टी कमिश्नर है जिनका नाम राजीव रंजन है, जिनकी पत्नी जो है वो पंचायत चुनाव में प्रत्याशी है, वो अभी फरार चल रहे हैं। जो डिप्टी कमिश्नर है उन पर आरोप है कि उन्होंने अपने लाइसेंसी रिवॉल्वर से युवक को गोली मारी है। हालांकि अगर उस युवक की बात करें तो युवक का नाम मनीष है, जो जिनको अभी पटना रेफर कर दिया गया है। जांघ में गोली लगने के बाद उनकी हालत गंभीर बताई जा रही है और वो पटना के अस्पताल में अभी भर्ती है। हालांकि वहां से अभी कोई अपडेट निकलकर सामने नहीं आ रही है, लेकिन अभी पुलिस जो है पूरे मामले की जांच पड़ताल कर रही है। लेकिन सोचने वाली बात है कि पंचायत चुनाव में बिहार के कई जिलों से ऐसी खबर निकलकर आती है और प्रशासन मुख दर्शक देखकर खड़ी रहती है। ऐसे में सवाल उठता है कि क्या प्रशासन की जो चाक चौबंद व्यवस्था है, क्या वो नाम के लिए है? क्या जो ऐसी घटना हो जाती है उसके बाद जो प्रशासन कार्रवाई करने की बात करती है, लेकिन ऐसी घटना होती ही क्यों है? हालांकि इस पूरे घटनाक्रम पे प्रशासन की नजर बनी हुई है, प्रशासन जांच पड़ताल कर रही है और इससे जुड़ा जो भी अपडेट सामने निकल कर आएगा हम आपको उससे जरूर अपडेट करेंगे। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। धन्यवाद।